श्रीन शिवाय नमस्तुब्यम सांथियों आपका पुना स्वागत है आपके अपने चेनल शिव महापुराण में आजकल आखों की समस्या सभी को रहने लगी है छोटे-छोटे बच्चे, युवावर्ग एवं सभी उम्र के वेक्ति मोबाईल इतना ज़्यादा इस्तेमाल करने लगे हैं कि बच्चों, युवावं, सभी उम्र के वेक्तियों की आखे कम जोड़ होने लगी है तथा असमय ही आखों में तकलीफ रहने लगी है इसके लिए शिव महापुरार में बहुत ही अचुक उपाया बताया गया है जो आप सभी के लिए ये साथ में शेयर करना चाहती हूँ जिस किसी की भी आखों की रोशनी कम हो गई हो या आखों में कोई तकलीफ रहती हो तो प्रदोश के दिन चाहे कोई भी प्रदोश हो एक पीपल का पत्ता लीजिए उस पर शहद कम से कम एक दो चमश डाल लीजिए फिर शीव लिंग पर कुंदक के रिश्वर महादेव का नाम लेकर चड़ाईए या टपका दीजिए और फिर उंगली से उसी शहद को उठा कर पीपल के पत्ते पर रखकर बापिस ले आईए उस शहद को चार-पांस दिन तक आँखों में काजल की तरह लगाईए हाँ, एक बात का आपको ध्यान अवश्य रखना होगा कि शहद असली ही होना चाहिए कुछ दिनों में आपको असर मालूम पढ़ने लगीगा ओम नमस्षिवाय